जैसे कि आपको पता है, उत्तर प्रदेश सरकार ने इस साल 30% Syllabus में कटौती कोविड नाइन्टीन की वजह से किया हुआ है। तो कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए आखिर 70% Syllabus में वाणिज्य में यानी कॉमर्स में क्या पढ़ना होगा, तो आइए इसको स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। आज हम यह जान लेते हैं पहले कि हमारे 70% के यू पी बोर्ड का जो Syllabus रखा गया है उसमें कौन-कौन सा चैप्टर है। तो यहाँ पर आप अगर अपना Syllabus देखना चाहेंगे तो हमने इसका जो इंट्रोडक्शन पेज है स्टार्टिंग का, उसको हमने रखा है और स्टेप बाय स्टेप उसमें यह समझेंगे कि कौन से चैप्टर आपके एग्जाम में पढ़ने लायक हैं और कौन से पढ़ने लायक नहीं हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं, ध्यान से देखिए और समझते चलिए। सबसे पहला नंबर सामान्य परिचय है जो कि यह एग्जाम में आएगा। नए साझेदार का प्रवेश, admission of a new partner, यह भी आएगा। इसके बाद है रिटायरमेंट और डेथ ऑफ ए पार्टनर, इसमें अवकाश ग्रहण और मृत्यु, तो जो मृत्यु वाला हिस्सा है, डेथ वाला, वह नहीं आएगा, उससे रिलेटेड कोई प्रश्न नहीं पूछा जाएगा, लेकिन रिटायरमेंट का पूरा प्रश्न एग्जाम में आएगा। इसके बाद डिसोल्यूशन, डिसोल्यूशन बिल्कुल नहीं आएगा। डिसोल्यूशन से रिलेटेड यानी साझेदारी फर्म का विघटन नहीं आएगा, 70% के दायरे में नहीं है। इसके बाद कंपनी, कंपनी के बारे में यह स्टार्टिंग है, कंपनी का बेस यह तो रहेगा ही रहेगा और इशू ऑफ शेयर भी रहेगा। यहाँ पर ध्यान देंगे, इशू ऑफ शेयर, शेयर से रिलेटेड जो भी प्रश्न है वह तमाम प्रश्नों को रखा गया है, उसमें किसी प्रकार का जो है कटिंग नहीं हुआ है। पूर्वाधिकारी अंशों का शोधन इसको नहीं रखा गया है, इसको हटा दिया गया है। इशू ऑफ डिबेंचर ये पूरा रखा गया है और इसके बाद लाभ का नियोजन, अधिलाभांश यह भी एग्जाम में आएगा। फाइनल Account आएगा, डेप्रिसिएशन पूरा आएगा, इन्वेस्टमेंट Account नहीं आएगा यानी विनियोग खाते नहीं रखे गए हैं। इसके बाद अगला स्टेप देखेंगे तो यहाँ पर लागत लेखांकन की परिभाषा, महत्व, पद्धतियाँ तथा उद्देश्य यानी कॉस्ट Account से रिलेटेड कुछ भी नहीं आएगा, एग्जाम में इसका कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। जबकि इनकम एक्सपेंडिचर यानी कि account of non trading institution के सारे प्रश्न रखे गए हैं, इनको सॉल्व करना है, इसको समझना है। उसी जगह पर अनुपात विश्लेषण का सामान्य अध्ययन एग्जाम से बाहर है, इसको 70% के दायरे में नहीं रखा गया है। इस प्रकार से आपने अपने Syllabus के बारे में पाठ्यक्रम के अनुसार आपने पूरा कोर्स वाइज समझ लिया है। अब आपकी बारी है कि आप इसको स्टेप बाय स्टेप समझ करके थ्योरेटिकल, न्यूमेरिकल तमाम चीज़ों की प्रैक्टिस बाकायदे करिए और किसी प्रकार की त्रुटि अथवा नासमझी होती है, आप समझ नहीं पाते हैं तो उसको आप अपने कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं। जब हम बीओ और बैंकिंग की थ्योरी की वीडियो अपलोड करेंगे, उससे पहले आपके सामने पूरा सिलेबस का चार्ट इसी प्रकार से प्रस्तुत किया जाएगा। कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने अनिवार्य तौर पर ज़रूरी हैं उनको दिखाएंगे और कौन-कौन से नहीं पढ़ने हैं उनको छोड़ दिया जाएगा, वह भी बता दिया जाएगा। कोई आफत मत मचाइए, अभी काफ़ी टाइम है और आप लेक्चर को सुन करके भी चैप्टर को पूरी तरह याद कर सकते हैं। एमसीक्यू की प्रॉब्लम भी हमने अकाउंट में डालना शुरू कर दिया है। अकाउंट सब्जेक्ट्स का जो पहला चैप्टर का है उसमें कुछ प्रश्नों के बारे में एक बच्चे ने पूछा, भाई उसका जवाब दिया कि साझेदारी में अधिकतम साझेदारों की संख्या कितनी होती है, तो उसमें हमने जवाब दिया सौ। उस लड़के ने कमेंट में कहा, सर इसका जवाब पचास होता है, आप एक बार चेक कर लीजिए। तो मैं ये बताना चाहूँगा कि अधिकांशतः जो जवाब सही है वह है सौ, क्योंकि जो कंपनी अधिनियम दो हज़ार तेरह में संशोधन हुआ था उसमें साझेदारों की जो संख्या है वह बढ़ाकर सौ कर दी गई मैक्सिमम। पचास के लिए भी कुछ कंडीशन रखा गया है, परंतु जो अधिकतम है सभी के लिए, चाहे कोई भी व्यवसाय करिए, बैंकिंग का करिए चाहे सामान्य व्यवसाय करिए, सबके लिए सौ ही अधिकतम संख्या निर्धारित कर दी गई है। मिनिमम दो तो है, पहले भी था और अब भी है। इस प्रकार से आज आपने अपना संपूर्ण सिलेबस समझ लिया है और कुछ एमसीक्यू क्वेरीज के बारे में भी समझ लिया है। और अब हम अगला एमसीक्यू की प्रॉब्लम लेकर आएंगे और रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर्स की प्रॉब्लम जल्द ही बेहतर तरीके से अपलोड करने वाले हैं। फिर लेकर आएंगे एक नई वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।